आज का Facial आपकी स्किन पे जो गजब के रिजल्ट देगा ना, वो आप पार्लर जाके भी नहीं ले सकते हैं, क्योंकि ये Facial आपकी स्किन पे मौजूद जो भी टैनिंग अनइवन skin tone है, जो भी फाइन लाइन्स रिंकल जो आपके फेस के आसपास आ जाते हैं, जो भी स्किन परेशानियां ना, उन सभी को चुटकियों में दूर करेगा, क्योंकि ये Facial आपकी स्किन पे ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाएगा, आपकी स्किन पे शाइन, वो लस्टर और वो ग्लो लंबे समय तक प्रोवाइड करेगा जो आप अचीव करना चाहते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम किचन में चलते हैं। यहाँ पे आपको लेना है रॉ मिल्क, थोड़ी सी आपको टर्मरिक ऐड करनी है जो भी आपके पास है। मैंने यहाँ पे वाइल्ड टर्मरिक ऐड किया और इन दोनों को अच्छे से मिक्स करके ना आपको अपने फेस पे लगाना है, क्योंकि दूध में मौजूद लैक्टिक एसिड ना आपकी स्किन के लिए बहुत असरदार होता है। ये आपकी स्किन पे मौजूद जो भी टैनिंग होती है, जो भी अनइवन skin tone होती है ना, उन सभी को बहुत जल्दी ठीक करता है। आप इसको डेली रूटीन में भी आप एज अ क्लिनजर की तरह यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही बेस्ट क्लिनजर है, मैं इसको रोज़ लगाती हूँ। इससे स्किन ना बहुत ब्राइट दिखती है और आपकी स्किन पे ग्लो बना रहता है एक लंबे समय तक। ये प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आप अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लें। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ ब्लीच। अच्छा, ब्लीच के लिए ना आपको मार्केट वाली ब्लीच नहीं लेनी, ये भी मैंने घर पे बनाई। इसके लिए आप एक आलू ले लें, उसको अच्छे से कद्दूकस करके ना उसका जो भी जूस निकलता है ना वही बस आपको अपने फेस पे लगाना है। इसे आप पाँच मिनट के लिए अपने फेस पे लगाएं, दो से तीन एप्लीकेशन इसी को रिपीट कर लें और पाँच मिनट के बाद आप इसको वॉश कर सकते हैं, क्योंकि आपका जो आलू है ना उसमें स्टार्च होता है भरपूर मात्रा में, तो स्टार्च ना आपकी स्किन के जो पोर्स होते हैं ना उनको क्लीन करता है, उनको टाइट करता है। ये आपके बालों को गोल्डन नहीं करेगा पर आपकी स्किन को बहुत ही डीप क्लीन करता है, जिससे स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो करने लगती है और सारी डेड सेल्स को हटा देता है। थर्ड स्टेप में हम यहाँ पे करने वाले हैं स्क्रब। भाई ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, स्क्रब हर किसी को करना चाहिए हफ्ते में एक से दो बार, जैसी भी आपकी स्किन पे परेशानी है। यहाँ पे मैंने बहुत ही माइल्ड स्क्रब रेडी किया है। चावल का आटा लिया है एक चम्मच और दही लिया है। ये बहुत ही जेंटल तरीके से आपको फेस पे स्क्रब करना है। पूरे फेस पे लगा लो मिक्स करके और अच्छे से ना हाथों से मसाज दे दो। जो भी black head and white heads है ना ये आपके रिमूव हो जाएंगे। आप इसको हफ्ते में दो बार कर सकते हो। अच्छे से मसाज देने के बाद ना आपकी जो स्किन है ना इतनी clean and clear and bright हो जाएगी ना, थ्री स्टेप करने के बाद आप बहुत खुश होने वाले हो। इसे भी अच्छे से मसाज कर लो और अच्छे से ना इसे रिमूव कर दो। स्किन इतनी सॉफ्ट हो जाएगी क्योंकि मैंने इसमें दही ऐड किया है और दही से स्किन काफ़ी आपकी ना शाइन करने लगती है और सॉफ्ट हो जाती है। लास्ट में जो मैं यहाँ पे रेडी कर रही हूँ वो है पैक विद मसाज क्रीम। ये दोनों का काम करेगा। इसके लिए आपको बनाना लेना है। बनाना में एक चम्मच आपको हनी ऐड करनी है, एक चम्मच के आसपास आपको दही ऐड करनी है और कुछ ड्रॉप्स आपको नारियल तेल की ऐड करनी है। नहीं है नारियल तेल तो आप अपना फेवरेट कोई भी ऑयल ऐड कर सकते हो जो आप फेस पे लगाते हो। इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद ना आपको अपना लास्ट जो स्टेप्स है ना वो कंप्लीट करना है। इसको अच्छे से ना पूरे फेस पे पहले मसाज की तरह अप्लाई करना है। दोनों हाथों से आप कर लेना, क्योंकि मैंने एक हाथ में बाउल पकड़ रखा था इसलिए मैंने एक हाथ से किया। अच्छे से मसाज करो क्योंकि जब हम स्क्रब करते हैं ना उसके बाद मसाज करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आपके पूरे फेस के जो सेल्स होते हैं ना उनको रिलैक्स करता है, उनको एक बहुत ही अच्छा मतलब स्किन को टाइट बनाता है मसाज, आपके फाइनल रिंकल्स को दूर करता है और एक ग्लो लेकर आता है। तो इसलिए मसाज ज़रूर किया करो, इससे आप अपने अच्छे से मसाज कर लेना और लास्ट में इसी को अच्छे से एज अ पैक की तरह दस मिनट के लिए लगा लेना। दस मिनट पूरे हो जाने के बाद ना आप इसको रिमूव करोगे ना, भाई क्या ही कहने, इतना गजब का ग्लो आपकी स्किन पे दिखाई देगा ना कि आप बेहद खुश होने वाले हो। कहीं पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, बाकी आपकी खुशी है। अगर आप एक बार करवा के देख लो और आप इसको करके देखो, आप दोनों में कंपेयर कर लेना कि कौन सा ज़्यादा बेटर है आपकी स्किन के लिए। भाई इसमें कोई केमिकल नहीं है, कोई आपकी स्किन को डैमेज करने वाले कोई ऐसे ingredients नहीं है जो आपकी स्किन को ख़राब करे। ये नेचुरल ingredients है जिनको मैं हमेशा से यूज़ करते आ रही हूँ। मेरी स्किन तो बहुत अच्छी रहती है और मैं आप लोग को भी सजेस्ट करूँगी कि एक बार इस facial को करके देखो, आने वाली राखी और जो भी फेस्टिवल है ना आप ही चमकने वाले हो। तो उसके बाद आप इसको वॉश करने के बाद मॉइस्चराइज़र लगा लें। बस ये था एक हेल्पफुल सा वीडियो आप लोगों के लिए जो मैं लेकर आई हूँ। इस facial को ज़रूर करके देखना और लोगों के साथ शेयर करना।